हेलो एवरीवन, आज का टॉपिक है लोकतांत्रिक समाजवाद की परिभाषा दें एवं इसके मुख्य सिद्धांतों की विवेचना करें। लोकतांत्रिक समाजवाद प्रजातंत्र और समाजवाद इन दो विचारधाराओं और व्यवस्थाओं का समन्वय है। लोकतांत्रिक मार्ग मतपेटी का मार्ग को अपनाकर ऐसे समाजवाद की स्थापना जो स्थापना के बाद भी लोकतांत्रिक मार्ग को अपनाकर ही अपने समस्त कार्य करे। यह विचारधारा लोकतंत्र और समाजवाद दोनों को बनाए रखना चाहती है। राजनीतिक क्षेत्र में इसकी आस्था मानवीय स्वतंत्रता पर आधारित उदारवादी दर्शन में है, लेकिन राज्य के कार्यक्षेत्र के प्रसंग में लोक कल्याणकारी राज्य को अपनाना चाहती है। लोकतांत्रिक समाजवाद की कुछ परिभाषाएं निम्न प्रकार है। जवाहरलाल नेहरू के अनुसार राजनीतिक और आर्थिक शक्तियों को विकेंद्रीकरण तथा जनसहमति के तरीकों से न कि बल द्वारा स्थापित की जाने वाली न्यायपूर्ण व्यवस्था ही लोकतांत्रिक समाजवाद है। डॉक्टर राम मनोहर लाल लोहिया के अनुसार लोकतांत्रिक समाजवाद ने साम्यवाद के आर्थिक लक्ष्य तथा पूंजीवाद के सामान्य लक्ष्यों को अपना लिया है। लोकतांत्रिक समाजवाद का लक्ष्य दोनों में सामंजस्य स्थापित करना है। न्यायमूर्ति गजेंद्रगडकर के अनुसार लोकतांत्रिक समाजवाद लोक कल्याणकारी राज्य के सिद्धांतों को व्यवहार में लाने की व्यवस्था है। इसका आधार उदारवादी सामाजिक दर्शन है। इसकी मुख्य भावना यह है कि व्यक्ति को सामाजिक दायित्वों का निर्वाह करना चाहिए। एक पंक्ति में लोकतांत्रिक समाजवाद का अर्थ है लोकतांत्रिक मार्ग को अपनाकर आर्थिक सामाजिक न्याय की स्थापना। इस विचारधारा के आधार है व्यक्ति की गरिमा और सामाजिक न्याय। लोकतांत्रिक समाजवाद के मूल सिद्धांत। ब्रिटिश, अमेरिकन और भारतीय समाजवादियों द्वारा अपनी विचारधारा का जिस रूप में प्रतिपादन किया गया उसके आधार पर लोकतांत्रिक समाजवाद के कुछ सामान्य लक्षण बताए जा सकते हैं, जो इस प्रकार है। पहला, पूंजीवाद और साम्यवाद दोनों का विरोधी। लोकतांत्रिक समाजवाद और साम्यवाद दोनों विचारधाराओं का समान रूप से विरोधी है। उसके अनुसार पूंजीवाद समानता और सामान्य जनता के शोषण पर आधारित है और ऐसी व्यवस्था कभी भी समस्त जनता के कल्याण में नहीं हो सकती। इसके साथ ही साम्यवाद से उसका विरोध भी उतना ही आधारभूत है जितना कि पूंजीवाद से उसका विरोध। लोकतांत्रिक समाजवाद साम्यवाद का विरोध इसलिए करता है कि साम्यवाद धर्म और नैतिकता के विरोध पर टिका हुआ और वर्ग संघर्ष और क्रांति की धारणा में विश्वास करता है और उसके अंतर्गत अधिनायकवाद को अपनाया गया है। लोकतांत्रिक समाजवाद के अनुसार वे ऐसे विचार हैं जो कभी भी मानव जीवन के लिए श्रेयस्कर नहीं हो सकते हैं। इसी कारण वह साम्यवाद को अपना प्रथम शत्रु मानता है और नवीन साम्राज्यवाद का अंत कहकर उसकी भर्त्सना करता है। लोकतांत्रिक समाजवाद पूंजीवाद और साम्यवाद इन दोनों का विरोध करते हुए आर्थिक और सामाजिक जीवन के क्षेत्र में एक नया मार्ग प्रशस्त करता है। दूसरा, सर्वाधिकारवाद का विरोधी और प्रजातंत्र का उपासक। लोकतांत्रिक समाजवाद का यह सबसे प्रमुख लक्षण बताया जा सकता है कि वह सर्वाधिकारवाद के सभी रूपों का घोर विरोधी है, क्योंकि सर्वाधिकारवाद में मानवीय व्यक्तित्व, उसकी स्वतंत्रता और गरिमा को कोई महत्व प्राप्त नहीं होता। सर्वाधिकारवाद के विपरीत यह समाजवाद का पूर्ण उपासक है और उसके द्वारा समाजवाद का मार्ग प्रजातंत्र के पूरक रूप में ही अपनाया गया है। नॉर्मन थॉमस के शब्द में, समाजवाद प्रजातंत्र की ही पूर्ण सिद्धि है। लोकतांत्रिक समाजवाद का यह दृढ़ विश्वास है कि आर्थिक और सामाजिक क्षेत्र में जो भी परिवर्तन किए जाने हो उनके लिए प्रजातांत्रिक पद्धति को ही अपनाया जाना चाहिए। तीसरा, मानव एक नैतिक प्राणी है। पूंजीवाद और साम्यवाद विचारधाराओं के अंतर्गत मानव को एक आर्थिक प्राणी माना गया, किंतु प्रजातांत्रिक समाजवाद मानव को एक नैतिक प्राणी मानता है। पूंजीवाद इस गलत धारणा पर आधारित है कि व्यक्ति केवल लाभ या दंड के भय से ही क्रियाशील होता है। साम्यवादी मानते हैं कि हिंसा, भय या आतंक जैसे अमानवीय तत्वों के आधार पर ही कोई कार्य किया जा सकता है, किंतु वस्तुतः मनुष्य एक भौतिक या आर्थिक प्राणी नहीं वरन एक नैतिक प्राणी है। यह केवल भौतिक विचारों से ही नहीं वरन आदर्शों और आशाओं से प्रभावित होता है तथा सहयोग, सामाजिक और भ्रातृत्व की भावनाओं के आधार पर कार्य करता है। समाजवाद मानवीय प्रकृति के संबंध में इसी आशावादी दृष्टिकोण को अपनाता है और मनुष्यों के नैतिक विकास पर बल देता है। चौथा, धर्म और नैतिकता पर आधारित। लोकतांत्रिक समाजवाद मानव जीवन में धर्म और नैतिकता के महत्व को स्वीकार करता है। उसका विचार है कि समस्त सामाजिक व्यवस्था धर्म और नैतिकता पर टिकी हुई है और यदि इस आधार को मिटाने का प्रयत्न किया गया तो समस्त व्यवस्था ढह जाएगी। लोकतांत्रिक समाजवाद के अधिकांश प्रतिपादकों द्वारा समाजवाद की प्रेरणा धर्म से प्राप्त की गई है, लेकिन धर्म और नैतिकता से लोकतांत्रिक समाजवाद का आशय कर्मकांड, भाग्यवाद या धार्मिक जीवन की इन कुप्रवृत्तियों को अपनाने से नहीं है। इसके साथ ही लोकतांत्रिक समाजवाद अपने आप को किसी एक विशेष धर्म से ही नहीं वरन सभी धर्मों में समान रूप से प्रतिपादित नैतिकता और आध्यात्मिकता के समान सिद्धांतों से ही संबद्ध करता है।
पांचवा, वर्ग संघर्ष की अपेक्षा वर्ग सामंजस्य में विश्वास। लोकतांत्रिक समाजवादी समाज में पूंजीवादी वर्ग और श्रमजीवी वर्ग की विद्यमानता को स्वीकार करते हुए भी वर्ग संघर्ष के सिद्धांत को नहीं मानता है। उनके अनुसार वर्ग संघर्ष को भावना दूषित और हिंसात्मक वातावरण को जन्म देती है और औद्योगिक क्षेत्र में उत्पादन बढ़ाने के बजाय गतिरोध का कारण बनती है। लोकतांत्रिक समाजवाद के अनुसार पूंजीपति और मजदूर वर्ग के हित में एकता स्थापित की जा सकती है और हमारा मूल मंत्र वर्ग संपर्क की अपेक्षा वर्ग सामंजस्य और वर्ग सहयोग ही होना चाहिए। छठा, आर्थिक स्वतंत्रता के साथ साथ बौद्धिक और राजनीतिक स्वतंत्रता का प्रतिपादन। साम्यवादी विचारधारा आर्थिक स्वतंत्रता को ही व्यक्तियों के लिए आवश्यक मानती है। उनके अनुसार काम का अधिकार, उचित पारिश्रमिक और अवकाश का अधिकार ही व्यक्तियों के लिए सब कुछ है। दूसरी ओर पूंजीवादी व्यवस्था के अंतर्गत नागरिक और राजनीतिक स्वतंत्रता पर तो बल दिया जाता है, लेकिन आर्थिक स्वतंत्रता के महत्व को स्वीकार नहीं किया जाता। प्रजातांत्रिक समाजवादी विचारधारा एक ओर तो व्यक्ति के लिए विचार, भाषण, संगठन और सम्मेलन आदि की नागरिक और राजनीतिक स्वतंत्रताएं आवश्यक मानती है तथा उसके अनुसार राजनीतिक और नागरिक स्वतंत्रता के मूल्य पर आर्थिक स्वतंत्रता नहीं वरन राजनीतिक और नागरिक स्वतंत्रता के साथ साथ आर्थिक स्वतंत्रता प्राप्त होनी चाहिए। सातवां, अर्थव्यवस्था पर प्रजातांत्रिक नियंत्रण का समर्थक। प्रजातंत्र के अंतर्गत जनता को राजनीतिक प्रश्नों के संबंध में निर्णय की शक्ति तो प्राप्त होती है, लेकिन सामान्य जनता के द्वारा आर्थिक क्षेत्र को प्रभावित नहीं किया जा सकता। साम्यवादी व्यवस्था में अर्थव्यवस्था पर साम्यवादी दल की उच्चाधिकारी समिति जैसी संस्था का नियंत्रण होता है, जो सामान्य जनता के प्रति उत्तरदायी नहीं होता। लोकतांत्रिक समाजवाद इन दोनों ही व्यवस्थाओं को दोषपूर्ण मानता है। उसकी धारणा है कि अर्थव्यवस्था पर लोकतांत्रिक नियंत्रण होना चाहिए, अर्थात सामान्य जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित संसद द्वारा अर्थव्यवस्था पर नियंत्रण रखा जाना चाहिए। आठवां, राष्ट्रीयकरण के आधार पर समाजीकरण पर बल। लोकतांत्रिक समाजवाद के द्वारा 1930 से 45 के वर्षों में राष्ट्रीयकरण पर अधिक बल दिया गया था, किंतु शीघ्र ही यह अनुभव किया गया कि राष्ट्रीयकरण आर्थिक क्षेत्र की सभी समस्याओं का हल नहीं है, अतः राष्ट्रीयकरण के स्थान पर समाजीकरण पर बल दिया गया। राष्ट्रीयकरण का तात्पर्य उद्योगों पर सार्वजनिक स्वामित्व से है, लेकिन समाजीकरण का तात्पर्य यह है कि उद्योग चाहे सार्वजनिक क्षेत्र में हो या निजी क्षेत्र में, उन पर नियंत्रण की व्यवस्था राज्य के निर्देशानुसार होनी चाहिए और उनका संचालन लाभ प्राप्ति के लिए नहीं वरन सामाजिक हित की दृष्टि से किया जाना चाहिए। समाजीकरण इस धारणा पर आधारित है कि उद्योग के स्वामित्व से अधिक महत्वपूर्ण प्रश्न उद्योग के संचालन के उद्देश्य का है। अतः स्वामित्व चाहे किन्हीं हाथों में हो, संचालन सामाजिक हित की दृष्टि से किया जाना चाहिए। श्रीमती गांधी ने भी अपने एक प्रसिद्ध भाषण में कहा था, समाजवाद का अर्थ राष्ट्रीयकरण ही नहीं है। नौवां, निजी संपत्ति को समाप्त करने के स्थान पर उसे सीमित करने का समर्थक। पूंजीवाद निजी संपत्ति की पूर्ण स्वतंत्रता और समाजवाद निजी उन्मूलन पर आधारित है, किंतु लोकतांत्रिक समाजवाद निजी संपत्ति को समाप्त करने के स्थान पर उसे सीमित करने का ही समर्थक है। लोकतांत्रिक समाजवाद के अनुसार जो संपत्ति शोषण को जन्म देती है उसे समाप्त कर दिया जाना चाहिए। उदाहरणतः बड़े बड़े उद्योग धंधों के आधार पर अंतिम नियंत्रण राज्य का होना चाहिए, निजी पूंजीपतियों का नहीं, क्योंकि पूंजीपति इन उद्योग धंधों के आधार पर सामान्य जनता को अपना दास बना सकते हैं। लेकिन जो निजी संपत्ति समाज के लिए उपयोगी भूमिका अदा करती है उसे बनाए रखा जाना चाहिए। अर्थात निजी घर, जीवन उपयोगी निजी चीजें, कृषि, हस्तशिल्प, खुदरा व्यापार और मध्यम श्रेणी के उद्योगों को निजी क्षेत्र में बनाए रखा जा सकता है। लोकतांत्रिक समाजवाद निजी संपत्ति को पूर्णतः समाप्त करने की बात नहीं करता, लेकिन इस बात का अवश्य ध्यान रखता है कि निजी संपत्ति स्वयं राज्य को अपना दास बना ले। दसवां, लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना पर बल। लोकतांत्रिक समाजवाद राज्य को एक बुराई या शोषण का एक अंश न मानकर उसे सामाजिक सद्गुणों को विकसित करने वाली संस्था मानता है और इस बात का प्रतिपादन करता है कि समाज की सामूहिक शक्ति ही शिक्षा, स्वच्छता, चिकित्सा, मनोरंजन और श्रेष्ठ सांस्कृतिक जीवन को सुविधाएं जुटा सकती है। अतः राज्य के द्वारा अस्पतालों, शोध केंद्रों, पार्कों और सार्वजनिक मार्गों की अधिकाधिक व्यवस्था की जानी चाहिए। संक्षेप में राज्य के द्वारा मानव कल्याण की एक इकाई के रूप में अधिकाधिक संभव कार्य किए जाने चाहिए। आज समाजवादी विचारधारा से प्रभावित होकर ही पश्चिमी देशों के द्वारा अधर्म के मार्ग को छोड़कर लोक कल्याण के मार्ग को अपनाया गया है। ग्यारहवां, सत्ता का विकेंद्रीकरण और स्थानीय संस्थाओं को अधिकाधिक सत्ता। लोकतांत्रिक समाजवाद सत्ता के विकेंद्रीकरण के स्थान पर विकेंद्रीकरण का समर्थक है और निर्देश करता है कि स्थानीय संस्थाओं की स्थापना कर उन्हें अधिकाधिक शक्तियाँ प्रदान की जानी चाहिए। समाजवादियों का विचार है कि जहाँ कहीं भी संभव कर उन्हें अधिकाधिक शक्तियाँ प्रदान की जानी चाहिए। समाजवादियों का विचार है कि जहाँ कहीं भी संभव हो सार्वजनिक स्वामित्व की छोटी इकाइयों की स्थापना की जानी चाहिए, जिससे स्थानीय प्रजातंत्र पुनर्जीवित हो सके। इस संबंध में नगरपालिकाओं के द्वारा किराए के मकानों, लॉन्ड्रियों और टैक्सियों की व्यवस्था की जानी चाहिए तथा उनके द्वारा सिनेमाघरों और थिएटरों आदि के संचालन का कार्य भी किया जाना चाहिए। भारत में लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की योजना लोकतांत्रिक समाजवाद की दिशा में ही एक महत्वपूर्ण कदम है। बारहवां, विश्व शांति की धारणा और मानवतावाद में विश्वास। लोकतांत्रिक समाजवाद किसी एक राज्य की विचारधारा नहीं वरन समस्त मानवता की विचारधारा है और इसके अंतर्गत इस बात पर बल दिया गया है कि यदि हम विकास चाहते हैं तो हमारे द्वारा विश्व बंधु और विश्व शांति के मार्ग को अपनाया जाना चाहिए। साम्यवाद विश्व के सभी राज्यों में साम्यवाद का प्रसार अवश्य मानता है और इस दृष्टि से युद्ध की अवश्य संभावना की सिद्धांत का प्रतिपादन करता है। किंतु लोकतांत्रिक समाजवाद का विचार है कि विश्व के विभिन्न राज्यों में अलग अलग प्रकार की व्यवस्थाएं हो सकती है और विभिन्न राज्यों में परिस्थितियों के भेद के कारण उन्हें वांछनीय भी कहा जा सकता है। हमारा उद्देश्य इन विरोधी व्यवस्थाओं के बीच संघर्ष नहीं वरन उनमें सामंजस्य होना चाहिए। और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share ज़रूर करें।